हेलो दोस्तों नमस्कार वेलकम टू दिस अमेजिंग प्लेटफर्म टॉप 10 क्लासिस तो डिये श्टुडेंट आज की वीडियो में हम लोग चर्चा करने वाले हैं कच्छा दस के मैध की प्रश्णावली एक दसमलो दो कच्छा 10 की प्रश्णावली एक दसमलो दो चर्चा करने वाले हैं प्यारे बच्चो प्रश्णावली स्टार्ट करने से पहले इस प्रश्णावली में कुछ फार्मूले का उपयोग करना है वो सुत्र हम लोग जान लेंगे वो सुत्र क्या होता है सुत्र को लिखने से पहले सुत्र को जानने से पढले जो बच्चे चैनल पर जुड़ गए होंगे अगर चैनल को सस्क्राइब नहीं किये होंगे तो चैनल को सस्क्राइब कर लेंगे और दोस्तों के साथ सेर कर देंगे प्यारे बêmeचचो तो चल्ये आज की class start कर लेते हैं तो आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं पृष्णावली एक दस्मला दो पूरी complete आपको solution इस वीडियो में मिलेगा एक एक सवाल के आपके जवाब मिलेंगे और एकदम सरल तरीकों से प्यारे वैच्चों तो आपका जो हमने कहा एक सुत्र का चर्चा करने वाले हैं वो सुत क्या है क्या है संख्या है थे क्या है प्यारे बच्चों यदि एक सहаст और वाई कोई दो संख्या है आगे करा तथा अगर मारे हैं तथा इसका मसअर तथा इसका इसका मा अ chains मासापा यानि महत्म समाप्त वर्तक जिसे हम लोग SCF कहते हैं इसका SCF कितना है? SCF मान लेते हैं जड्ड हो तब LCM क्या हो जाएगा? तब इसका LCM तो प्यारे बच्चो तब दी गई संख्याओं का तब LCM LCM लगुत्म समाप्त वर्तक लोइस्ट कामन फैक्टर उसके बाद ये मासाप होता है इसे हाइस्ट कामन फैक्टर कहा जाता है प्यारे बच्चो तो दीखें LCM किसका? X और Y का? तो X Y का LCM किसके बराबर होगा? ये हमको जानना है हमने क्या कहा? यदि दो संख्या है यदि X और Y दो संख्या है क्या है वह यदि X और Y दो संख्या है और इसका मौसप यानी SCF क्या है जड़ हो तो इसका LCM क्या होगा तो इसका LCM क्या होगा प्यारे बच्चो तो LCM हो जाएगा दोनों संख्याओं का गुड़न फल क्या प्यारे बच्चो दोनों संख्याओं का गोडन फल अब बताएं दोनों संख्या कौन है एक्स और वाई है तो यह हो गए एक्स एक्स मल्टिप्लाई वाई बटे बटे दोनों संख्याओं का मौसप दोनों संख्याओं का मौसप दोनों संख्याओं का मौसप एक्स और वाई का मौसप तो एक्स स्वाई का मौसभप क्या है जड़ है यह हो गए फार्मूले यानि यहां हमको एक चीज़े क्लियर हो जाने चाहिए कि जिन दोनों संख्याओं का लस्यम निकालना रहेगा यदि उनका मौसभप पता है तो उनका मौसभप और उन दोनों का गुड़न फल का अनुपात ही क्या कहलाएगा आपका लस्यम निकलके आ जाएगा प्यारे बैच्चो तो यह आपको फार्मूला अगर नोट करना चाहते हैं तो नोट कर सकते हैं दिया स्टुडेंट इसी फार्मूले पर प्रिश्णावली एक दस्मलों दो आपके पूरे सौल्व हो जाएंगे तो आईए प्रिश्णावली एक कटें किसी और से विभाजित ना हो जैसे एक्जामपल देख सकते होंगे आप एक दो तीन पांच साथ ग्यार तेरह तो हमने जितनी संख्या लिखा है इसका क्यों ये स्वयम से कटने वाला है ये भी स्वयम से कटने वाला है तीन भी स्वयम से कटेगा इसे कोई और दूसर नहीं कार सकता तो यह हमारी क्या कालाते हैं आभाज जी संख्या कालाते हैं तो वो बोल रहा है कि आभाज जी संख्या के रूप में ब्यक्त कीजिए तो आईए हम लोग आभाज जी संख्या के रूप में ब्यक्त करते हैं तो पहला सवाल आप देखी रहे हैं पहला सवाल क्य और आपका तीसरा क्या है यहाँ पर तीसरा आपका है यहाँ पर 38, 25 और यहाँ चोथा नमबर कौन सा है पांच डबल जीरो पांच है और लास्ट इसका जो छटवा नमबर है वो आपका कितना है और इनको क्या करना है आभाज गुणनखंड के रूप में ब्यक्त करना है तो प्यारे बच्चो आईए हम इनको आभाज गुणनखंड के रूप में ब्यक्त करते हैं यहाँ एक रफ करते हैं यह हमारा क्या रहेगा रफ होर करेगा या तो हम कर सकते हैं यह 140 हो गया प्यारे बच्चों, तो 140 को हम लोग आभाज गुणनकर में ब्यत्त करते हैं, तो सबसे पहले इसको किस से डिवाइड करेंगे, दो से, तो 2 सत्य चौदर, 2 जिरो में 0, यानि जब 2 से डिवाइड किये, तो 70 आ गया प्यारे बच्चों, फिर हम लोग 2 से और दिवाइड नहीं होगा, या तो 3 से डिवाइड होगा, या तो 5 से डिवाइड होगा, तो देखेंगी यह किससे डिवाइड हो रहा पां से, तो 5 सत्य 35 फिर 7 एकके साथ, ये पूर उल्प से क्या हो गया, तो यानि, 140, 140 को हम लोग लिख सकते हैं, 2 गुड़े, 2 गुड़े पांच गुड़े साथ तो 140 का अभाज गुड़न खंड यही हो जाएगा तो लिखेंगे 140 का अभाज गुड़न खंड अभाज गुड़न खंड अभाज गुड़न खंड तो 140 का अभाज गुड़न खंड क्या हो जाएगा दो गुड़े दो गुड़े पांच गुड़े साथ आप यहाँ छोड़ सकते हैं नहीं तो एक चीज और लिख सकते हैं दो कितनी बार आया है दो बार आया है तो आप दो घाते दो लिख देंगे गुड़े पांच गुड़े साथ आप यहां देख सकते हैं कि 2, 5 और 7 यह तीनों आपके क्या है आप भाजी संख्या है यह किसी से डिवाइड होने वाले नहीं है तो इस प्रकार आपका जो पहला सवाल है वो complete हो जाता है अब हम लोग आते हैं दूसरे सवाल की तरफ दूसरा सवाल क्या कर रहा है इसको आप अब करना चाहो तो डिवाइड कर सकते हो प्यादे बच्छो अलग अलग दिखते रहेंगे तो आपको और आपसान लेका लगाने में अब दूसरा सवाल क्या कह रहा है दूसरा सवाल है आपका 156 तो आई इसका भी लासर निकालते है 156 का विलासर पर चलिए तो 2 से भाग देंगे तो 2 सते 14 एक बचा फिर आगे 6 उता लेंगे दो अठे 16 फिर दो से भाग दें तो 2 त्याई 6 एक बचा दो 9 अठार अब किस से लास्ट में 9 आ गया तो 2 के पहाडा में तो 9 आता ही नहीं 3 के पहाडा में आता है तो 3 से कटाएंगे तो 3 एक के 3 और 3 तरह का 9 और ये 13 क्या है 13 से ही कटेगा तो ये पूर्णू से कट गए तो प्यारे बच्चों अब क्या लिखेंगे 156 का अभाज 156 का अभाज गुलन खंड क्या आ जाएगा 2 गुड़े 2 गुड़े 3 गुड़े 13 कितनी बार दो आया है 2 बार और ये 3 गुड़े 13 तो इस प्रकार इसका ये उत्तर हो गया प्यारे बच्चों समझ में आया आएए आगे की तरह बढ़ते हैं गर्मी बहुत है आप लोगों के लिए चाहे जो भी धेला जा सकता है चले आये तीसरे सवाल की तरफ हम लोग चलते हैं तीसरा सवाल आप से क्या कर रहा है थोड़ा स्लो कर दीजिए तीसरा क्या है तीन दूनी च्छा बचा दो सत्य एक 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 बचा तीन पच्छे पंद्रह यानि तीन से डिवाइड के तो 1275 आ गया फिर तीन से डिवाइड करते हैं आईए दिखते हैं तो ये तीन चवके बार है ठीक डिवाइड हो गए आगे क्या साथ तो तीन दूनी छ एक बच्छे तो एक आगे हुआ पांच है ती पांच है तो पांच पच्छे पचीस फिर पांच से डिवाइड करेंगे तो सत्रा पच्छे पच्छास ही फिर अब सत्रा सत्रा से डिवाइड होगा तो ये पूर्ण रूप से क्या हो गया डिवाइड हो गया तो अब क्या लिखेंगे अर्टिस सो पचीस का आभाज तीन गुड़े तीन da complete 5 गुड़े पांचë गुड़े is 58 तो इसको आप यहां लिखकर के छोड़ सकते हैं या तो और लिखना चाहिए तो जुरूर लिख सकते हैं कि तीन कितनी वार आया है दो बार तो तीन घाते दो पांच कितनी बार आया दो बार ऐसे लिख दिये और मल्टिप्लाई क्या लिख दिये 17 तो इस प्रेकार इसका आभाजी गुणनखन हो गया पहले बेच्छो कुछ नहीं करना दी गई संख्याओं का लस अपर निकाल लो बागी तो आप आख बंद क आशनी पांसे कटेंगे यहां पर देख पाएंगे किशने से कटेगा 5 तैस यह उसको और नहीं करते हैं की वाध उसको आप चैकि जिए 25 कटांगे देख लीजे सब्सक्राइ सब्सक्राएं एं सब्सक्राइवाल बचे गए तीन साथ चोकर टाइस नहीं साथ से नहीं करेंगे बलगीन को हम लोग साथ से नहीं कटा तो यह 13 से कटा कि दिखते हैं क्या 13 से कटेगा देखें तो 13 13 से कटा कि इसको 13 इक क्यानवे स्टुडएंगे तो यहां अगे एक है यह 13 सरह से पहले 11 से कटेगा 11 998 एक बचा 1141 111 ध्यान से समझेगा 11 999 एक बचा 11 1111 फिर किस से कटेगा प्यारे बच्चो फिर किस से कटेगा अ ते पिर उसके बाद किस ते कटेगा डियर Crit है कि आप लोग 11 से कटाने के बाद इसे 13 से कटाएंगे तो 13,91 फिर 7 से कटा दी एक आ गए तो प्यारे बच्चो थोड़ा सा क्रम उल्टा हो गया है तो इसे हम लोग फिर से देख लेते हैं पहले 7 से कटा देते हैं ध्यान से आप देखिएगा इसको हम लोग क्या कटाएंगे पहले 7 से कटाएंगे हो जाता है पहले बच्चो तो 5 से कटाने के बाद 5 से कटायत कितना आया था िACH एक हजार एक आया था फिर 7 से कटाएंगे तो 7 तो लिखेंगे पांच हजार पांच का अभाज गुड़न खंड तो आभाज गुड़न खंड क्या आजाएगा पांच गुड़े साथ गुड़े 11 गुड़े 13 तो इस प्रकार आप इसे लिख सकते हैं तो यह रहा इसका आभाज गुड़न खंड एक बार आप इसे पुनह देख सकते हैं क्या करेंगे पांस से डिवाइड किये तो 1100 गाया फिर 7 से डिवाइड किये तो 143 तो 11 से डिवाइड करती अूर जो यह सब मिले यह सब इसके अभाजी गुन कंड लास्ट दी गई संख्या 349 का आभाजीग में क्या बहुत तो आईिए इसको भी करते हैं 17 से तो 17 से डिवाइड करेंगे तो सत्रह चोंके 68 सात्रह चोंके 68 प्यारे बच्छों फिर उसके बाद क्या आज जाएंगे यहां आपके पास छ बचा कितना बचा है च्छा बचा कितना बचा है 68, 74, 64, 64, 64, 64, पिर आगे 2 हो गए, तो 17, 68 ज्यादा होगा तो 17, 51, 17, 51, फिर कितने बचे गए प्यारे बच्चे, 11, और आगे 9, त्यानि 17, 17, 11, और में 7, 17, 17, और ke 437 आएंगे बच्चों आप डिवाइड करके देखेंगे तो यह आपको मिलेगा, फिर इसको किसे डिवाइड करेंगे 17 से डिवाइड नहीं होगा, 19 से डिवाइड होगा 29, 34, smoking 29, 38 बचे कितने आए, 5 बचे कितने बचे है, पांच, 9 तो उनन harbor h potentially 57, अब भाज जी गुणनखंड क्या आजाएगा सत्र गुड़े 19 गुड़े 23 इस प्रकार आपका ये जो सवाल है वो कम्प्लीट हो जाता है प्याजी बच्चो या तो आप इसको लिखना चाहते हो इधर लिख सकते हो कि अब भाज जी गुणनखंड जो आएगा सत्र गुड़ बरते हैं दूसरा सवाल क्या करा है निवलिखित पुणांकों के युगों के यस्जिफ और एलसेयम ग्याद किजे और जाच कि जैविएर दो संख्याओं का अगुड़न फल बराबर एक यानि आपको यस्जिफ ग्याद करना है ये ये सिम ग्याद करना है और साथ में प्र पराबर होता है यह स्वाल के गुड़नफल के पराबर होता है आईए दूसरा सवाल दूसरे का पहला नंबर क्या कर रहा है 26 और 91 26 और कितना है 91 है फिर उसके बाद इसका दूसरा नंबर क्या कर रहा है पान सो दस क्या है पान सो दस और 92 है कितना है 92 फिर अब कर रहा है कि इनका आप सीअफ निकालो और क्या निकालो LCM निकालो तो प्यारे बच्चो आईए LCM निकालते हैं तो 26 को हम लोग क्या लिख सकते हैं 13 गुड़े दो 26 को 13 गुड़े दो और 91 को क्या लिख सकते हैं 13 गुड़े साथ 13 गुड़े क्या हो गए 7 हो गए प्यारे बच्चो तो SCF निकालना है न क्या HCF किसका है SCF 26 और 91 का SCF तो SCF का फार्मूला क्या पढ़े थे SCF का होता है जो दोनों में कामन हो तो दोनों में कवन मिल रहा है दोनों में 13 मिल रहा है तो ये क्या हो जाएगा SCF हो जाएगा तो दोनों में मिलने वाली संक्या क्या कहलाएगी SCF हो जाएगा फिर LCM निकालना है क्या निकालना है LCM निकालना है 26 और 192 का तो जो दोनों में कामन है वो एक बार लिखा जाएगा और जो नहीं कामन है उनको भी उतालेंगे LCM कर देंगे तो 13 दूनी कितना 26 गुड़े 7 7 चंगे 42 7 दूनी 4, 4, 8 यानि LCM कितना आगया 182 आगये तो आपके जो क्योस्टन थे वो कम्प्लीट हो गए LCF आपने निकाल लिया कितना 13 और LCM निकाल लिये 182 पर वो सिद्ध करनी के लिए कर रहा है क्या सिद्ध करनी के लिए कर रहा है कि सिद्ध करना है क्या सिद्ध करना है कि दोनो संख्याओं का गुड़न फल बराबर तो दोंो संख्याओं का गुड़न फल बराबर इन दोनों का तो दोनो संख्याओं का गुड़न फल बराबर HCF गुड़े LCM यानि जो इन दोनों संख्या का गुड़ा करेंगे वही इन दोनों का गुड़ा करने पे आना चाहिए तो आईए दोनों संख्या तो दोनों संख्या कौन है 26 है और कौन है 91 है और HCF कितना आया है 13 और LCM कितना है 182 तो गुड़ा कर दीजीए प्यारे बच्चों गुड़ा करेंगे तो चलिए गुड़ा करते हैं तो आप गुड़ा करेंगे तो 26 का गुड़ा 91 से करेंगे कितना आ जाएगा 26 एके 26 फिर यहाँ 26 गुड़े 9 कर लेते हैं तो 26 गुड़े जब 9 करोगे तो 9 चके 54, 9 दुनी 18, 5 तेइस 234 आ जाएगे और दो ठोहासिल 236 तो यानि 23 चाचट आ जाएगे अगर 23 चाचट इधर आते हैं तो आपके जो सिद्ध करना वो बराबर हो जाएगा प्यारे बच्चों तो 13 दूनी 26, 13 अठे 104 और 104 दो 106 काई 6, 13 के 13 दस थो हासिल 13 दस तेइस तो आप देख सकते हैं कि दोनों पच्छाप के क्या हैं बराबर है यानि जो वो सिद्ध करने के लिए कर रहा है वो आप सिद्ध कर लिए प्यारे बच्चों तो इस प्रिकार आपका पहला सवाल कंप्लीट हो जाएगा अब कौन सा देखना है दूसरा नमबर देखना है 510 को आप भाजी गुडन खंड में व्यक्त करेंगे तो चलिए तो दो दूनी चार एक बचा फिर दो पंचे दस एक बचा दो पंचे दस कट गए प्यारे बच्चो फिर अब किस से डिवाइड करेंगे तीन से कटेंगे 3 से ये कट रहे हैं 3 से कट रहा 3, 8, 24 1 बचा 3, 5, 15 फिर 5 से डिवाइड करेंगे तो 17, 5, 85 फिर 17 से डिवाइड करेंगे एक आ गए जब एक आ गया तो वहीं छोड़ देंगे आगे कितना हैं 92 है 92 के डिवाइड करते हैं 24, 8 1 बचा 2, 12 12, फिर कितना आ जाएगा फिर 23 दुना 46, फिर 23 से डिवाइड कर देंगे एक आ गए तो प्यारे बच्चों, यानि 510 को हम लोग लिख सकते हैं क्या लिख लेंगे 2 गुड़े, 3 गुड़े, 5 गुड़े 17 और 92 को क्या लिख देंगे 92 को लिखेंगे 2 गुड़े, 2 गुड़े, 23 अब देखिए आपको H.C.A.P. निकालना है तो H.C.A.P. निकालने के लिए जो दोनों में कामन होते हैं वही H.C.A.P. होते हैं तो दोनों में कामन कावन है 2 कामन है तो यह आपका क्या होगा SCF होगा तो लिखेंगे HCF 510 92 का SCF आगए 2 और LCM क्या होता है LCM होता है 510 और 92 का LCM क्या हो जाएगा जो दोनों में कामन है वो एक बार जो नहीं है वो भी लिखे जाएंगे इसमें सब आएंगे चाहे गुनाह किये हो या ना किये हो सब को सजा मिलने वाली है तो आप गुड़ा कर देंगे तो दो त्याहीं 6 पंचे 30 और 30 गुड़े 17 गुड़े 23 दूनी 46 17 जिरों में 0 17 तरीक 51 तो 510 गुड़े कितना आ गया 46 आ गया प्यारे बच्चों तो 510 गुड़े 46 तो आप इनका गुड़ा कर देंगे तो जो गुड़ा करेंगे वही इनका क्या जाएगा LCM आ जाएगा तो आप गुड़ा करके देख सकते हैं इन दोनों का मल्टी क्प्लाई करने पर 23407 आ गये यानि इसका LCM चलिए इनका गुड़ा करने पर 23406 आ गये ति ये इनके LCM आ गये फिर अब आपको क्या करना है उत्तर की जाच करना है तो उत्तर की जाच करना नहीं उत्तर की जाच नहीं सिद्ध करना क्या करना सिद्ध करना है तो सिद्ध करने में क्या करना है करा कि दोनों संख्याओं का दोनों संख्याओं का गुड़न फल गुड़न फल यहीं न समझ लिजेगा तो दोनों संख्याओं का गुड़न फल बराबर एसियफ गुड़े एलसियम तो चलिए तो दोनों संख्याओं का गुड़न फल तो दोनों संख्या कवन है पान सो दस गुड़े बान पे यसीफ कितना है यसीफ है दो लसीफ कितना है तेईस चार सो साथ है गुड़ा कर दीजिए तो दो जिरह में जीरो दो चंगे बार दो चुके आठ एक नौ दो त्याएं इच्छ दो दूनी चार तो इन दोनों का 24920 यह आपने सिद्ध कर लिए प्यारे बच्छो तो इस प्रिकार से आपका जो पहला सवाल था और दूसरा सवाल था वो कंप्लीट हो जाते हैं अगर आपको कहीं भी कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बाक्स में कमेंट जरूर कर सकते हैं आपके अगर क्लियर हो गए हो 34336 और क्या है 54 है इसका एस्टीअफ और एलसीम निकालना है तो सबसे पहले क्या काम है सबसे पहला काम है आभाज गुणनखंड के रूप में ब्यक्त करेंगे तो चलिए 336 का आभाज गुणनखंड करते हैं तो दो से भाग देंगे दो एक के दो दो चंगे बार दो अठे सोल फिर दो से डिवाइड करेंगे दो अठे सोल दो चव के आठ फिर दो से डिवाइड करेंगे दो चव के आठ दो दूनी चार फिर दो से डिवाइड करेंगे 21 फिर तीन से डिवाइड करेंगे साथ फिर साथ से डिवाइड करते है एक, यानि जब एक आ गया तो हम लोग डिवाइड करना बंद कर देंगे इसका भाज गुरंखंड खतब अब क्या है, चववन है तो चववन को लिखते हैं आइए, दो से डिवाइड करेंगे कितना आ जाएगा, 27 आएगा फिर 3 से तो 9 फिर 3 से 3, फिर 3 से 1 यानि इसका भी डिवाइड कर लिए तो प्यारे बच्चो, आभाज गुरंखंड की रूप में हमने व्यक्त कर लिया है 336 का भाज गुरंखंड ये है 54 का भाज गुरंखंड ये है तो लिखते हैं यानि 336 को क्या लिख सकते हैं दो गुरे, दो गुरे, दो गुरे, तीन गुरे, साथ फिर उसके बाद 54 को क्या लिख सकते हैं दो गुरे, तीन गुरे, तीन ये लिख दिए अब आप देखें दोनों में क्या कामन है दोनों में जो कामन होगा वही यस्यफ होगा तामन का मतलब जो दोनों के तरफ हो तो उसके बाद ये दिखिए एक तीन भी दोनों में मिल रहे हैं तो क्या हो जाएगा SCF HCF 336 और 54 का SCF क्या होगा ये 2 है ये 3 है तो 2 त्याएं कितना आ गए 6 आ गए तो ये SCF आ गया फिर क्या निकालना है LCM निकालना है LCM किसका 336 और 54 का आईए जो सब में हैं उनको भी लिखो जो सब में नहीं हैं उनको भी लिखो तो 3 ठो 2 है और 1 तीन भी है एक क्या है 7 है 2 ठो 3 इधर बच्चे है तो आप क्या करेंगे यानि इसमें सब का गुड़ा किया जाएगा और केवल अंतर ये आते हैं कि जो सब में रहेंगे वो केवल एक बार लिखे जाएगे जैसे ये 2 एक बार लिखा जाएगा ये 3 एक बार लिखा जाएगा तो 2 दूनी 4 दूनी 8 दूनी 16 38 ये आ गए आएगा वही आपका क्या हो जाएगा उत्तर हो जाएगा प्यारे बच्चो अब आपको क्या करना है अब आपको करना है सिद्ध करना है क्या सिद्ध करके दिखाना है कि दोनों संख्याओं का गुड़न फल दोनों संख्याओं का गुड़न फल बराबर क्या होगा HCF गुड़े LCM तो दोनों संख्याओं का गुरण पर तो दोनों संख्याओं कौन है 336 है गुड़े कौन है 54 बराबर HCF कितना आया है चाया है और LCM कितना आया है 48 गुड़े 63 तो प्यारे बच्चों आप इनका multiply करेंगे multiply करने पर ये दोनों पच्छापस में क्या आएंगे बराबर आएंगे तो इस प्रिकार आपका जो तीसरा question है वो complete हो जाते हैं अगर आप multiply नहीं कियोंगे तो हम कर देते हैं प्यारे बच्चों multiply करेंगे तो 3024 आएंगे आप लोगों ने बताया भी ठीक प्यारे बच्चों तो आप इनका गुदा कर देंगे तो गुदा करेंगे तीन दोनों का गुदा करने पर क्या हैगा 3024 आ जाएंगे तो आप हल करोगे तो दोनों पच्छापको पराबर दिखेंगे इतना तो आप करी सकते हो ना कर पाईञेगा तो भी बता दिचेगा मल्टीप्लाइ काने दिचा आपके question number 1 और question number 2 अगर clear हो गए होंगे तो जो बच्चे अभी चैनल को share नहीं किये हैं और subscribe नहीं किये हैं कि अच्छी बात है उमीद करते होंगे कि आप लोग कर दिये होंगे तो तीसरा सवाल है अब भाजी गुणनखंड विधी द्वारा निम्लिकित पुणांकों का एस्यप और लस्यम जाद करना है आईए कि क्या है कि बारह 15 और 21 यह पहला सवाल है ठीक फिर उसके बाद आपका दूसरा सवाल है सत्र तेईस और कितना है बानबे है उसके बाद तीसरा सवाल क्या है तीसरा सवाल है आठ नौ और कितना है पचीस है स्यप और लस्यम ग्याद करना क्या ग्याद करना है स्यप और लस्यम तो चलिए गुणनखंड विधी तो बारह को क्या लिखेंगे 12 को 2 गुड़े 2 गुड़े 3 2 दुनी 4 त्याई 12 फिर 15 को क्या लिखेंगे 3 गुड़े 5 15 को क्या लिखेंगे 3 गुड़े 5 फिर उसके बाद 21 21 को क्या लिखेंगे 3 गुड़े 7 तो प्यारे बच्चो SCF निकालना है क्या निकालना है SCF है किसका 12 15 15 का askכ देख थेंगा कामन हो सबमें कामन कामन है सबमें कामन कामन है तीन कामन है यह क्या गया तीन आ फिर LCM क्या होगा जो सब में हो और वो भी जो ना हो वो भी तो 12, 15, 15 का LCM तो 12, 15 कितना है ? 2 है फिर 2 है फिर कितना है ? 5 है फिर कितना है ? 7 है और सब में कौन है ? 3 है दो दूनी चार पंचे 20, 20 और सातरी 21, 21 जिरम में 0, 21 दूना 42, तो 420 इसके क्या आगे, LC हम आगे, ति इस परिकार आपका ये पहला सवाल कंप्लीट हो गया, फिर दूसरा क्या है, 17, तो 17 को क्या लिख सकते हैं, एक गुड़े 17 लिख देंगे, फिर 23 है, तो 23 को क्या लिखें लिख देंगे, एक गुड़े 23 लिख देंगे, फिर 92 है, तो 92 को भी लिख देंगे, एक गुड़े 92 लिख देंगे, ठीक प्यारे बच्चों, हाँ, 92 को और कुछ जरूर लिख सकते हैं, क्या लिख देंगे, क्या 92 को डिवाइड कर सकते हैं, बिलकुल डिवाइड कर सकते है बानबे को क्या लिखा जा सकता है प्यारे बच्चों जरास आप रफली यहां कर लीजे तो 2, 4, 8, 2, 6, 12, 23, 24 आ गए प्यारे बच्चों फिर 23 ठीक ऐस इन्हों लिखा जा सकता है क्या लिख सकते हैं एक गुड़े-दो-गुड़े-दो-गुड़े अब क्या आगया एक अब LCM की चर्जा करेंगे LCM कौन 17,23 और 92 का LCM तो दिखें इसमें क्या होता है सब लिखे जाते हैं हो या नहों तो कौन है 17 है अगले में कौन है 23 है फिर कौन है भी यह अगले में इसलिए जितनी बार आया है उतनी बार लिखेंगे तो प्यारे बच्चो गुड़ा कीजिए तो 17 गुड़े 23 दूना 46 और 23 दूना 46 आप इसका multiply कर लेंगे तो आपके जो आएंगे वही क्या हो जाएंगे LCM हो जाएंगे DA Student अगला सवाल करते हैं अगला सवाल क्या है 8 क्या है आठ आठ को लिखेंगे अभाज्य के रूप में दो गुड़े दो दुनी चार दुनी आठ नौ को क्या लिखेंगे तीन गुड़े तीन ठीक प्यारे बच्चों नौ को क्या लिखेंगे तीन गुड़े तीन और पचीस को क्या लिखेंगे पांच गुड़े पांच इसके भी गुड़े कर लेंगे तो तो इनका अगर सिय निकालना होगा तो एस यह क्या जाएंगे यह तो HCF किसके आठ नौ और पचीस का HCF कितना आजाएगा एक और प्यारे बच्चो फिर LCM कोन होगा LCM कोन होगा जो सब में है वो भी जो नहीं है वो भी आठ नौ और पचीस का LCM तो 2 गुड़े 2 गुड़े 2 फिर 3 गुड़े 3 गुड़े 5 गुड़े 5 तो 2 दुनी 4 दुनी 8 तेंतरेका 9 और 5 पचे 25 तो multiply कर लेंगे तो आठ नुवा बहत्तर गुड़े 25 तो यह आप multiply करोगे तो multiply करने के बाद यह आपका answer मिल जाएगा प्यारे बच्चों तो इस प्रकार आपका जो तीसरा सवाव था वो भी complete हो जाते हैं तो आप इसका screenshot लेना चाहते हो तो ले सकते हो दिए student चोथा क्या कर रहा है यह सीफ क्या दिया है ऐसे दिया है एच सीफ 306 और 657 बराबन नौ यह दिया है फिर LCM पूछा LCM 306 और 657 का LCM तो अभी जैस्टर ने एक फार्मॉला बताया था प्यारे बच्चों वो फार्मॉला ज़रा सा याद किजिए किसी भी संख्या का LCM निकालना हो और कब जब उसका SCF पता हो तब के लिए क्या होता है दोनों संख्याओं का गुलन फल तो दोनों संख्याओं का गुलन फल तो दोनों कौन है 306 गुले चाहसो सत्ता हों 73 तो 306 गुड़े 73 करेंगे तो 22 338 आएंगे कितना आएगा 22 338 तो यह इनका क्या आ जाएगा LCM आ जाएगा एक छोटा सा फार्मूला है डिया स्टूडेंट बस कि जब हमको LCF पता होगा LCM निकानना होगा तो दोनों संख्या का गुड़ा करके यस्तियब से भाग दे देंगे तो इस आपके आ जाएंगे प्यारे बच्चो अब हम लोग आगे की सवाल कांटीनियू करते हैं आप अगर संख्या करते हैं तो प्यारे बच्चो कह रहा है कि संख्या क्या दिया गई है संख्या संख्या कितनी है च्छ के पावर यन तो क्या च्छ की पावर यन को हम लोग च्छ का आभाज गुलनकंड करें तो दो गुले तीन आ जाएगा दो गुले तीन च्छ का आभाज गुलनक हो सकती है यानि वो बोल्ड हाया है क्या इसका यन का मान अगर हम एक दो तीन चार पांच साथ रखते चले जाए क्या यह जीरो पे आएगा क्या लास्ट में जीरो आएगा बिल्कुल नहीं आएगा प्यारे बच्चो क्यों क्योंकि इसके अभाज गुड़नखंड दो और ती इन की सिवा कोई दूसरा अंक नहीं आया है तो इसलिए चार के पावर यन के रूप में कोई भी अंक रखोगे तो जीरो नहीं आएगा चाहता आप देख सकते हो तो लिखेंगे 6K power N अंक सुनने पर सुनने पर कभी समाप्त नहीं होगी कभी समाप्त नहीं होगी ठीक, नहीं होगी आप अब example देखना चाहोगे तो देख सकते हैं आपको example दिखा सकते हैं जिसे जहां 6K power N है एक बार हम क्या करते हैं इस case में N बराबर 1 रखते हैं तो जहां 6K power 1 बराबर क्या जाएगा जब आप N बराबर 2 रखोगे N बराबर 2 तो 6K power 2 6K power 2 यानि 36 आ गए फिर N बराबर 3 रखोगे तो 6K power 3 करोगे तो 216 आ जाएगे ऐसे आप multiply करते चले जाओगे पर कभी भी लास्ट में 0 आएगा ही नहीं लास्ट में आपके क्या आने वाले हैं 6 6 6 देख रहा है त्यानि 0 कभी नहीं आएगा तो वहीं हम लोग लिख रहे हैं कि 6K power 1 यान जो है अंक सुनने पर कभी समाबत नहीं होगा कब कब जब N क्या हो प्राकृतिक संख्या हो जब N क्या हो प्राकृतिक संख्या हो होगा जब यन प्राकृतिक संख्या हो ठीक यह ठीक तो आप इस प्रकार आपका 4 स्वाल और 5 स्वाल कंप्लीट हो जाते हैं प्यारे बच्चों इसका स्क्रीन स्वाट लेना चाहते हो तो ले सकते हो तो प्यारे बच्चो छटमा स्वाल क्या करा है ब्याख्या कीजिए कि क्या ये जो दी गई संख्याएं है ये भाजी संख्या है क्यों है यानि भाजी का मतलब ये किसी दूसरे से विभाजी थोंगी और विभाजी थोंगी क्यों होगी वह आपको ब्याख्या क प्लस तेरह तो देखें उधर भी तेरह तो दोनों में तेरह कामन आ गया जब दोनों में तेरह कामन लोगे तो क्या बचा साथ गुड़े 11 और इधर बाहर आ गया एक अगया तो 33 11 37 77 11 7 7 plus 1 यानि 13 38 यानि यह संख्या भाज्य किस से भाज्य तेरह सेального आप है तो हम बता सकते है क्यों फाग्या यहकों के इसका जो है एकसे अतरिक्त को रहने टेरह से आतरिक्त गुंदर रहने एकतर से और है तो प्यारे बच्चो अगर आप 1378 का गुड़ा कर दोगे तो एक हजार चौदा आ जाएगा और एक हजार चौदा जो है विभाज्य है यह एक हजार चौदा विभाजित है अगर आपको कुछ नहीं करना तो आप देख सकते 1368 यानि 13 से यह वाली संख्या क्या और यह भाज् यह एक के सिवाय किसी और 13 से कट रहा है तो आप देख सकते हैं प्यारे बच्चो इसी प्रकार आपका यह है क्या है साथ गुड़े चार गुड़े तीन गुड़े दो गुड़े एक और प्लस कितना है पांच तो दीखिए पांच इधर है तो दोनों में क्या हो गए 24 गुड़े चार गुड़े तीन गुड़े दोलस एक इतना तो आप में जब यहां से क्या कामन लेनी कितने लेए तो आप दिखी ये पांच से कटेंगी ये सभी संख्याएं किस से कट जाएंगी पांच से कट जाएंगी प्यारे बच्चो तो पांच से कटेंगी ये आपको उम्मीद है क्यों प्यारे पांच से कटेंगी क्योंकि ये पांच इसमें क्या है कामन है तो पांच जिसमें कामन हो वह पांस से कटेंगी तेहां लिख देंगे कि ये दी गई संक्या है क्या है भाजें क्यों है क्योंकि इसका जो गुड़न करने वह एक से अधिक है एक से अतरीक है लिखेंगे तो इस प्रकार आप इसको हल कर सकते हो प्यारे बच्चो अब अगले सवाल की तरफ चलते हैं आप गुड़ा करेके जोड़ दोगे तब भी वह संख्याय पांस से डिवाइड ही होंगी अगला सवाल क्या है इस चैप्टर का लास्ट सवाल है प्यारे बच्चो और जो अभी खेल के मैदान के चारो और एक बृत्ताकार पत है किसी खेल के मैदान के चारो और एक बृत्ताकार पत है इस मैदान के एक चक्कर लगाने में सोनिया को 18 मिनट लगते हैं कोई सोनिया नाम की लड़की है सो एन आई ए तो सोनिया जो है वो एक चक्कर लगाने में 18 मिनट ले इलचेंगे सोनिया के द्वारा कि लिया गया समय कितना ऐा कि तना है ऐगी करें जब तो रभी के दूरा रभी के दूरा लिया गया समय कितना है बारह मिनट है कितना है बारह मिनट है करा है कि दोनों एक ही अस्तान पर एक ही समय सब्सक्राइब करते हैं यहां तक कितना समय लगा देंगे तो दोनों के दोनों के दौरे लिए गए रीड आिल निकालेंगे लूर से लूज़ेंगे तो जो छाम्या यह सक Airport की आ जाए गा कि का या कि तो प्यारे बच्चों फड़ा सा अप UX सब्सक्राइं कि जो तो सोनिया के द्वारा लिया गया समय है और रभी के द्वारा लिया गया समय है उन्हें दोनों समयों का हमें LCM निकालेंगे तो हमको पता चल जाएगा कि यह कब मिलेंगे तो लिखेंगे LCM कितना हो जाएगा 18 और 12 तो 18 और 12 निकालने के लिए पहले 18 को हम लोग लिखेंगे दो गुड़े तीन गुड़े दो त्याई च्छ गुड़े तीन ये हो गए फिर बारा को क्या लिखेंगे दो गुड़े दो गुड़े तीन तो प्यारे बच्चों देख सकते हैं दोनों में क्या कामन है दो कामन है क्या कामन है फिर कौन कामन है तीन कामन है तो प्यारे बच् तीन लिख लिए एक बार तीन और लिखेंगे एक बार दू और लिखेंगे तो दो त्याए 636 त्रिक 18 दुनी 36 यानि 36 मिनट में 36 मिनट बाद रभी और सोनियां अपने प्रारंभी कस्तान पर पुनह मिल जाएँगी तो प्यारे बच्चो इसी सवाल के साथ आज का जो अध्याय है आज का जो क्लास है वो समाप्त कर लेते हैं प्यारे बच्चो आई होप वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा और चैनल पर नहे होंगे तो चैनल को सस्क्राइब कर लेंगे तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत प्यारे बच्चों अपना प्यार बनाए रखिएगा